एक सिनेमा मालिक कैसे पैसा कमाता है, आज हम इसके बारे में यहाँ पर जानने वाले हैं। theatre का मालिक पैसा कैसे कमा सकता है, बहुत दिलचस्प सवाल है, आपने पूछा है। और सबसे पहले जो है जानेंगे कितना कमाई होता है, लेकिन इसको जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि कोई भी सिनेमा घर में कोई नया film जो है, नया पिक्चर, नया movie कैसे दिखाया जाता है, ठीक है। और सिनेमा घर का जो मालिक होता है उसको कौन कौन सी पॉलिसी को फॉलो करना पड़ता है, कौन से मापदंडों को जो है यहाँ पर पूरा करना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि जो film का सॉरी सिनेमा जो मालिक होता है उसके उसको movie के जो डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, फिल्मों के डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, उससे सबसे पहले तो करार करना पड़ता है, कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल जो है हम लोग यहाँ पर लेके इस चीज़ को समझेंगे, हमको समझने में थोड़ा सा आसानी होगा। मान लीजिए कोई नया movie रिलीज होने वाला है, तो इसको लेकर जो movie का जो डिस्ट्रीब्यूटर होता है वो डिफरेंट theatre के मालिक से कांटेक्ट करता है, ठीक है। theatre मालिक मतलब कि सिनेमा हॉल के जो मालिक होते हैं उनसे कांटेक्ट करता है। तो यहाँ पर जो है सिनेमा हॉल के जो मालिक होते हैं उनको बोली लगाना होता है, अपना बिडिंग करना पड़ता है कि प्रति हफ्ता, प्रति महीना, ठीक है, कितना का वो कलेक्शन करेंगे, मतलब कितना पैसा वो कलेक्शन करेंगे movie को दिखाकर, ठीक है। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि एक हफ्ते में एक सिनेमा घर मालिक जो होता है पाँच लाख रुपए का जो है यहाँ पर कलेक्शन करने का जो है यहाँ पर बोली लगाता है, ठीक है। साधारण तौर पर ये जो बोली लगता है, जो अमाउंट बताया जाता है, इस बात पर डिपेंड करता है कि इस movie को देखने के लिए कितने ज़्यादा लोग जो है उत्साहित हैं, देखने के लिए इंटरेस्टेड हैं। साथ में जो movie नया लगने वाला है वो कितने दिनों तक जो है हाउसफुल रहेगा theatre में, ठीक है, हाउसफुल इसके चलते रहेगा theatre, तो उस पर भी डिपेंड कर लेता है। कुछ एग्जाम्पल लेके यहाँ पर हम लोग समझते हैं इस चीज़ को। यहाँ पर कुछ कैलकुलेशन है। अब देखिए, मान लीजिए कि एक सिनेमा हॉल है, उसमें चार theatre है, ठीक है। एक सिनेमा सिनेमा हॉल में आपको पता है कि सिनेमा हॉल में जाते हो तो उसमें बहुत सारे theatre बने होते हैं, तो हम चार theatre मान लेते हैं एक सिनेमा हॉल में। एक theatre में मान लीजिए चार सौ यहाँ पर जो है ना सीट है, ठीक है। माफ कीजिएगा, यहाँ पर चार सौ सीट मैंने बताया, मैंने इसको सुधार लिया है। मान लीजिए एक theatre में दो सौ सीट है, ठीक है, ये हम मान के चलते हैं। टिकट जो प्राइस है वो इस तरह से है, अस्सी रुपये, सौ रुपये, एक सौ पचास रुपये, तीन सौ पचास रुपये। तो हर एक सीट का प्राइस उसके पोजीशन के अनुसार जो है अलग अलग हो सकता है, आपको पता होगा। हम लोग ये मान लेते हैं, सपोज कर लेते हैं कि एवरेज प्राइस जो है हम हम लोग इसको एक सौ सत्तर रुपये मान के चलते हैं, ठीक है।
एक सीट का प्राइस जो है हम एवरेज मान के चलते हैं एक सौ सत्तर रुपये, ठीक है, ये आपका आता है सीट से, ठीक है। तो चार theatre यहाँ पर है, ठीक है, और चार theatre में एक समय में एक movie ही चलता है। मान लीजिए नया movie आ रहा है तो एक टाइम पर चारों theatre में वो movie चलता है। टोटल सीट हो जाता है आपका दो सौ गुने चार मतलब कि आठ सौ, दो सौ सीट एक theatre में, तो आपका चार theatre में दो सौ सीट, मतलब टोटल आठ सौ सीट। अब यहाँ पर देखिए एक चीज, यहाँ पर एक टाइम में टोटल कलेक्शन कितना होता है, तो आठ सौ सीट है, एक सौ सत्तर रुपये हमने एवरेज प्राइस माना, तो टोटल आपका हो जाता है एक लाख छत्तीस हजार रुपये, ठीक है। आप देख सकते हो एक लाख छत्तीस हजार रुपये यहाँ पर कलेक्शन होता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है चार सौ चलता है एक दिन में, चार सौ मान के चल रहे हैं कि चार सौ चल रहा है, तो एक समय में आपका एक लाख छत्तीस हजार आ रहा है, तो टोटल आपका चार सौ चल रहा है, तो एक लाख छत्तीस हजार में हम लोग जो है ना चार सौ गुना करेंगे तो हो जाता है पांच लाख चौवालीस हजार। तो एक दिन में टोटल कलेक्शन जो हो रहा है पांच लाख चौवालीस हजार, ठीक है। अब यहाँ पर जो है सिनेमा owner का जो है करार होता है, उनको लगभग पांच से आठ परसेंट तक कमीशन मिलता है, ठीक है, ये हम मान लेते हैं। इसमें हम एवरेज कमीशन जो है ना मान लेते हैं कि सात सात परसेंट मिलता है, ठीक है। तो सात परसेंट अगर कमीशन मिल रहा है तो एक डे का अगर आपका टोटल कलेक्शन पांच लाख चौवालीस हजार है और सात परसेंट कमीशन मिल रहा है, तो एक दिन में theatre मालिक को कितना मिल गया, अड़तीस हजार अस्सी रुपया, ये आपका इनकम उनको मिल जाता है। तो ये हम लोग सिर्फ मान लिए, जितने भी चीज है ये सब कुछ हम लोग यहाँ पर माने हैं, कोई जरूरी नहीं है कि अस्सी रुपये का ही एक सीट हो। आपको समझाने के लिए मैंने सिर्फ ये कैलकुलेशन आपको दिखाया, लेकिन हो सकता है कि जो एक सिनेमा का जो owner होता है इससे ज़्यादा पैसा यहाँ पर कमा सकता है, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर पाँच से आठ परसेंट ही कमीशन मिले, सुपर डुपर film आता है तो दस से पंद्रह परसेंट तक का भी कमीशन यहाँ सिनेमा owner को मिल सकता है। तो उसमें उसका जो पैसा कमाई होता है एक दिन का बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एक दिन का कमाई इतना है तो उसको महीना तीस दिन से गुना करके इसका मंथली इनकम भी आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो ये समझाने के लिए मैंने सिर्फ मान लिया कि इतना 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 होता है, ठीक है। तो हमको आशा करते हैं कि आप इस चीज़ को समझे होंगे। अगर film आपका अच्छा आ जा रहा है, बढ़िया film आ जा रहा है, सुपर हिट film आ रहा है, लोग बहुत ज़्यादा उसको देखने के लिए उत्साहित हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि इतना एक एक दिन में जो है अस्सी हज़ार रुपया, एक एक लाख रुपया जो है सिनेमा घर के मालिक जो है यहाँ पर कमा सकते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है मैंने पूरा कैलकुलेशन बताया। इसी तरह कोई भी यहाँ पर अगर movie आता है नया तो इस तरह से उसका प्रोसेस होता है रिलीज होने का, डिस्ट्रीब्यूटर के माध्यम से वहाँ पर कांटेक्ट करके सिनेमा घर के मालिक को, फिर उसका बीडिंग वहाँ पर लगाया जाता है, कलेक्शन लोग बताते हैं, उस हिसाब से जो है film अच्छा रहा तो ज़्यादा अच्छा खासा कलेक्शन होता है, film अच्छा नहीं रहा तो उतना ज़्यादा कलेक्शन नहीं होता है। तो उस पर ही डिपेंड करता है कि आपका कितना इनकम होगा। लेकिन मैंने जो आपको ये कैलकुलेशन बताया है इसके हिसाब से जो है आपको समझ में आ गया होगा कि एक सिनेमा घर का जो मालिक होता है वो कैसे जो है पैसा कमाता है और एक नया film जो है कैसे हॉल में वो रिलीज होता है, ठीक है। और इसके अनुसार ही जो है यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूटर कलेक्शन करते हैं, ठीक है, तो उसके आधार पर ही आपको वहाँ पर आपको बताया जाता है फलाना film ने जो है एक हफ्ते में कितना कलेक्शन किया, जितना कलेक्शन होता है उसके अकॉर्डिंग जो है आपको बता दिया जाता है कि film कैसा, film का विजन है, film हिट है, सुपर हिट है, सुपर डुपर हिट है, आपको बताया जाता है, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।